Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plantss space. आज हम बात करेंगे Coleus Plant के बारे में, जो कि एक ब्यूटीफुल Colorful Plant है और बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। लेकिन जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं, प्लांट की रंगत थोड़ी बेकार होने लगती है और प्लांट देखने में इतना खूबसूरत नहीं लगता है। तो फिलहाल इसको सर्दियों में बचाना बहुत ज़रूरी होता है। फिर जब फरवरी मार्च का मौसम आता है, फिर इसमें न्यू ग्रोथ दोबारा स्टार्ट होगी और फिर से आप इसके नए पौधे बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं, क्योंकि Coलियस Plant Cutting से इजीली ग्रो हो जाता है। लेकिन Coलियस Plant के सीड्स भी होते हैं जिनसे आप ग्रो कर सकते हैं ये प्लांट। जिस तरह से तुलसी जी के पौधे पर सीड्स बनते हैं, बिल्कुल उसी तरह इस पर भी सीड्स बनते हैं। और एक वीडियो हमने पहले शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए किस तरह से Coलियस Plant से सीड्स कलेक्ट करने होते हैं। तो फिलहाल हमारे पास ये दो प्लांट्स हैं जिनको हम बचा कर रखेंगे सर्दियों से, क्योंकि जो ठंडी हवाएं होती हैं उससे भी प्लांट बेकार होता है। तो आप प्लांट को सेमी शेड में रख सकते हैं या ऐसी जगह रख सकते हैं जहां पर डायरेक्ट ठंडी हवाएं उसको रात में ना लगें, नहीं तो प्लांट मर सकता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। तो जैसे कि हमने आपसे कई बार कहा है कि मिट्टी की गुड़ाई करते रहिए, जिससे ओवर मॉइस्चर सॉइल में नहीं रहता है, ज़्यादा नमी नहीं रहेगी तो प्लांट्स अच्छी ग्रोथ कर पाएंगे। तो गुड़ाई इस तरह से करनी होती है, यानी कि जो मेन रूट बॉल है इसका, उससे थोड़ी थोड़ी दूर आप हल्की हल्की गुड़ाई करते रहें तो नमी जल्दी जल्दी इसमें ख़त्म होती रहती है और प्लांट भी अच्छे से ग्रोथ कर पाता है। और जैसे गर्मियों में तो मल्चिंग करते हैं हम, इसमें हम सूखी हुई पत्तियां डाल देते हैं जिससे रूट्स पे हीट ना लगे डायरेक्ट। लेकिन सर्दियों में इनको हमें हटाना होता है, जो कि सूखी पत्तियां हैं ये सभी हटा दीजिए, नहीं तो इससे फंगस का डर रहता है। सर्दियों में फंगस बहुत जल्दी लग जाती है प्लांट्स में। तो अब देखिए ये वाला जो प्लांट है काफ़ी टाइम से इसकी भी गुड़ाई नहीं की है, तो इस तरह से इनकी गुड़ाई इस तरह से आपको करनी है, या किसी भी प्लांट में गुड़ाई कीजिए। दूसरी बात, ये जो प्लांट्स हैं इनमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी है और, और जैसे तुलसा जी का फ्लावर होता है, फिर मंजरी तैयार होती है उनसे, जो कि सीड पॉड होता है और उसमें छोटे छोटे ब्लैक सीड्स होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही इस पे फ्लावर्स आते हैं, उनसे ब्लैक सीड्स बनते हैं। तो अगर आपको प्लांट को हेल्दी रखना है तो सबसे पहले तो पानी पर ध्यान दीजिए, मॉइस्चर पर ध्यान दीजिए, यानी कि नमी बहुत ज़्यादा ना हो सॉइल में, नहीं तो ये प्लांट गल जाएगा और आपको ऊपर से ये हेल्दी लगेगा, लेकिन नीचे नीचे उसकी रूट्स एकदम से गलती रहती हैं। प्लांट ऊपर सही से चलता रहता है, लेकिन नीचे नीचे उसकी रूट्स गलती रहती हैं, गल जाती हैं, तो रूट रॉट हो जाता है उसमें। तो इस बात का आप ध्यान रखिए, नमी पर सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है। और कहाँ पर इसको रखना है, तो सेमी शेड में रखिए, या इसको आप ऐसी जगह पर रखिए जहाँ ऊपर की तरफ से इसको शेड रहे और बाहर की तरफ से इधर साइड से इसको धूप मिलती रहे। तो ऐसी जगह पर भी ये अच्छे से पूरी सर्दियाँ निकाल लेगा और फिर फरवरी मार्च में आप इनकी कटिंग्स ग्रो कर सकते हैं। तो अब देखिए इन पे जो फ्लावर्स आ रहे हैं वो कुछ इस तरह के होते हैं, एक फ्लावर स्पाइक जैसा होता है इस पे और नीचे से इसमें फ्लावर्स खिलने शुरू होते हैं, पर्पल कलर के फ्लावर्स इस तरह से बन जाते हैं। इसमें कोलियस में डिफरेंट वैरायटी होती हैं, तो सभी में फ्लावरिंग होती है, सभी में सीड्स बनते हैं। तो जो अगर आपको प्लांट को लंबे समय तक सही रखना है तो इस पर फ्लावर्स ना आने दें, क्योंकि इन्हीं से ही सीड्स बनेंगे। हमें सीड्स नहीं चाहिए क्योंकि हमारे पास पहले ही काफ़ी ज़्यादा सीड्स इनके हैं और हम तो फ़िलहाल कटिंग से ही ये प्लांट तैयार कर लेते हैं, तो सीड्स की ज़रूरत ही नहीं होती है। तो कटिंग से बहुत आसानी से ही प्लांट ग्रो हो जाता है। इस पर एक वीडियो शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक किया कीजिए। तो जितने भी इस पर ये फ्लावर्स आ रहे हैं, जो कि मंजरी एक तरह से हैं, जैसे तुलसा जी पर आती हैं, तो इनको हम कट कर देंगे। इस तरह से पिंच कर देना है आपको। तो ये फ्लावर्स तो हमें दिख रहे हैं जिनको हमने पिंच कर दिया, लेकिन ये देखिए ये शुरुआत है जो कि बहुत छोटी सी इस पर फ्लावर बड है, तो इसको भी आप हल्का सा पिंच कर दीजिए क्योंकि आगे जाकर ये भी फ्लावर ही बनेगा। तो इसको पिंच कर देंगे तो प्लांट अपनी जितनी भी एनर्जी है वो सेव रखेगा, यानी कि जो एनर्जी है वो वेस्ट नहीं होगी, तो प्लांट ठीक रहेगा। पत्तियां इसकी झड़ेंगी तो उसको लेकर बिल्कुल परेशान ना हो, ये नॉर्मल है सर्दियों में और ये ग्रोथ बिल्कुल नहीं करता है सर्दियों में, तो इसीलिए इसको बचाना हमें ज़रूरी है। और पानी आपको बहुत ध्यान रखना है, सनलाइट भी बता दी है, फर्टिलाइज़र देने की अभी कोई ज़रूरत नहीं है। सर्दियों में तो वैसे भी कोई ज़रूरत नहीं होती है और वैसे भी बहुत कम फर्टिलाइज़र में ये प्लांट इजीली ग्रोथ कर लेता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिए। Thank you.